बड़ी खबर रुद्रप्रयाग से आ रही है। यहाँ भीषण सड़क हादसा हुआ है। बद्रीनाथ हाईवे पर रेतौली के पास यात्रियों से भरी गाड़ी जो है सड़क से नीचे अलकनंदा नदी में जा गिरी है। इस भीषण हादसे में अब तक नदी से आठ लोगों के शव निकाले गए। वहीं कई लोग घायल बताए जा रहे हैं। घायलों को नदी से निकाला जा रहा है और अस्पताल भेजा जा रहा है। ये बस आप देखिए सीधे अलकनंदा नदी में गिरी और कई लोगों के शव जो हैं, ट्रैवलर बस जो कि अलकनंदा नदी में गिरी और हालांकि शव भी निकाले जा रहे हैं। आठ लोगों के शव अब तक निकाले जा चुके हैं। ये अलकनंदा नदी रुद्रप्रयाग आपको पता होगा मंदाकिनी और अलकनंदा का जहां संगम होता है उस इलाके को रुद्रप्रयाग आ, कहा जाता है। और यहाँ पर शिव जी का एक प्रसिद्ध मंदिर भी है। अलकनंदा और मंदाकिनी दो अलग अलग नदियों का मिलन, आ, दोनों ही नदियों को आप देखेंगे एक साथ एक जगह पर, लेकिन कभी भी आपस में वो नहीं मिलती हैं। इसी चीज को देखने के लिए कई पर्यटक भी यहाँ पहुंचते हैं। लेकिन बेहद ही दुखद यहाँ पर बद्रीनाथ जाने के समय यह हादसा हुआ है। इस बीच हाईवे पर एक ट्रैवलर पलट गई, सीधे नदी में गिरी और आठ लोगों के शवों को बाहर निकाला गया है।
पुलिस अधीक्षक रुद्रप्रयाग घटनास्थल पर ही है। उनके द्वारा बताया गया कि करीब एक आधा घंटे पहले एक टेंपो ट्रेवलर जो नोएडा से आगे जा रही थी यहाँ रुद्रप्रयाग की तरफ, तो रैतोली जगह है रुद्रप्रयाग से पहले, वहाँ पर लगभग डेढ़ से दो सौ मीटर गहरी खाई है, वहाँ पर गिर गया है, जिसमें से सात लोगों की डेड बॉडी तो रिकवर कर लिया है, नौ लोगों को हॉस्पिटल पहुँचाया गया है, जिसमें से एक की डेथ होना ज्ञात हुआ है। ड्राइवर भी बहुत गंभीर रूप से घायल है, इसलिए स्पष्ट नहीं हो पा रहा है अभी कि टोटल कितने लोग इसमें सवार थे। लिहाजा पुलिस, हमारे एसडीआरएफ और स्थानीय लोग लगे हुए हैं वहाँ रेस्क्यू के लिए, और ये टोटल कितने संख्या है अब ये कुछ देर बाद ही स्पष्ट हो पाएगा जब पूरी रेस्क्यू रेस्क्यू वाला काम पूरा हो जाए।
यूपी के गाजियाबाद में भीषण आग लग गई है। ट्रॉनिका सिटी औद्योगिक क्षेत्र में आग लगी है। पैकेजिंग फैक्ट्री में भीषण आग लगी। दमकल की कई गाड़ियां मौके पर मौजूद हैं और आप देखिए कैसे इस गर्मी में एक तो लू का कहर, दूसरी तरफ आग का तांडव। पैकेजिंग फैक्ट्री में आग लगी है गाजियाबाद में। काफी भयानक आग है ये। दमकल विभाग।